दुर्गा की मौत देश के एक मात्र टाइगर सफारी पर सवालिय निशान खड़े कर रही है दुर्गा की मौत कई सवालों को खड़ा कर रही है प्रवंदन कह रहा है दुर्गा एक महीने से बिमार थी चिरिया घर बंध है ऐसे में मौत कई सवालों को जन दे रही है दुर्गा और नकुल को वाइट टाइगर सफारी खुलने के बाद लाया गया था दुर्गा पिछले एक महीने से लगातार बिमार थी प्रवंदन का यह कहना है इस दौरान वाइट टाइगर सफारी कोरोना के चलते बंध थी दुर्गा का इलाज किया जा रहा था वैसे भी सफारी में इन दिनों कोरोना का भै व्यापत है दुर्गा की मौत क्यों और कैसे हुई इसकी पुकता जानका यह पिसरा की रिपोर्ट आने के बाद ही मिल बाएगी इस बारे में हमने वाइट टाइगर सफारी के संचालक संजयराई खेड़े से बात की आपको दिखाएंगे और सुनाएंगे इस बारे में उनका क्या कुछ कहना था हमारे जू में एक दुखत गटना हुई है जिसमें औरंगावाज जू से लाई गई पिली बागिन जिसका नाम दुरगा था जिसकी उम्रे लभग साध वर्ष थी विगत 25 दिनों से अस्वस्थ होने के कारण उसका अपचार किया जा रहा था उपचार की करड़ी में हमारे दौरा विविन चिडिया घरों के वन्य परानी विश्चक के दौरा दौर दौरभास पर वीडियो कॉलिंग के माध्यम से उनको अवगत करा गया और उनके दौरा विश्चक के दौरा जो भी सलाह हमें इस लॉगडाउन की सिती में दी गई थी उसको दिहान में रखती हुए हर समभव जाच एवं उपचार किया गया परंतु दिरांक एकिस और बाइस की मद्र रात्री को उपचार के दोरान उसकी मृत्ति हो गई मृत्ति उपरांत वन परानी विश्यक एवं पसू चिकिससा को दौरा उसका पोस्मार्टम किया गया जिसमें प्रत्रम द्रस्या मित्तियों का कारण रिनल फैल्योर दोनों किट्नी का फेल होना बताए गया है एवं विस्तर जाच हितु सेंपल एकरतित किया गया रिपोर्ट आने के बाद पता चलेगा आप अपना बहुत-बहुत खयाल रखिए घर पर रहिए अपने मेजबान जिशान जावेद को दीजिए इजाज़त नमस्कार